प्रेम कोई कारण नहीं होना चाहिए प्रेम के पीसे अकारण हे जगदीश मेरी तो ऐसे कोई कामना नहीं है कि मुझे कोई धन चाहिए या कोई उचे खुलों में जन्म चाहिए या कोई प्रसिद्धी चाहिए तीनों लोगों में ना ना धनम ना कोई विश्व सुन्द्री चाहिए ना फे जगदीश मेरी तो ऐसे कोई कामना नहीं है बगवान कहते हैं फिर क्या कामना है मेरे भक्त मुझे तो बदलाओ तो चैतन मापरूज कहते हैं कि मम जन्मनी जन्मनी श्वरे भगवत भक्ती रहत की तुई ए भगवान मुझे तो जहां भी जन्म मिले जैसे भी घर में जन्म मिले उचे नीचे लोकों में कहीं भी तो जनम जनम आपकी भक्ती मुझे देना जनम जनम आपकी सेवा मुझे देना और मुझे कुछ नहीं चाहिए जो आपकी सेवा में मैंने आनंद पाया है वो कहीं नहीं है तीनों लोकों में नहीं है मुझे चाकर राखो जी प्रभू जी मुझे मीरा भाई को ये रस आने लगा तो उन्होंने कितना सुन्दर भजन गाया है बनाया है मुझे चाकर राखो जी अरी मीरा चाकर रह के क्या करेगी चाकर रशा बाग लगाशा मितुठ दर्शन पाशा व्रिंदा बन की कुंज गलिन में गोविंद गोविंद गाशा माने चाकर राखो जी प्रभु जी माने चाकर राखो जी ए गोविंद तेरी चाकरी में जो आनन दाता है कहीं नहीं है बाग लगाऊंगी तुलसी फूलों की बाग लगाऊंगी उनको सीचूंगी ब्रिंदा बन की गलियों में गोविंद गोविंद तेरे गुणगान करूंगी मुझे चाकर राखिए आपके चरणों की सेवा दीजिए भगवान यही एक मात्र अविलाशा शुद्ध भक्त के इर्दे में बाकी रहती है तभी उसको भगवान की उपलब्दी होती है परमधाम की उपलब्दी होती है भगवान की भक्ति स्रेष्ट है भगवान ने अपनी मुख से अलग-अलग जगे पर इशारा किया है हम अज्ञानी पूर्शों को तो समझना चाहिए इस बात को आठ्मे अध्या का अंतिम श्लोक है 28 भगवान कहते हैं कि वेदेशु तपेशु यगेशु तपेशु चयो दानेशु यत पुर्ण फलं प्रदिश्टं अत्यति तत्सर्वं इदं विधित्वा योगी योगी परमिस्थानं उपैति चाज्यं यहां पर जो भक्त योगी ध्यान योगी भक्त योग भक्त योग ध्यान योग कर्म योग तीन प्रकार की योग हैं जो गीता में विशेष करके वर्णन होए है इन तीनों प्रकार की योगों से मुक्ति तो मिल जाती है लेकिन भक्ति से एक मात्र भगवान की प्राप्ति होती है और दूसरी प्रकार की मुक्तियों से ब्रह्म जोती प्राप्त होती है निराकार की प्राप्त होती है अगर आप अपने व्यक्तियगत भगवान का भजन नहीं किया हिए प्रेम नहीं किया है उनसे मैश सिद्धी प्राप्त होने पर लेकिन भगवान की उपपरम भगवान की गोविंदky प्राप्ति तो तहीं है पर्मेश्वर की प्राप्ति पूर्शоне-पर्सौतन्हाद Śiddhi प्रेम आपका जहां पर पवित्र प्रेम है निष्ट काम प्रेम है आहेतु की जिसमें कोई कारण नहीं हेतु नहीं आहेतु चातनमा प्रूब तो यही कह रहे हैं कि मुझे भगवान आपकी आहेतु की भक्ती चाहिए जिस भक्ती में कोई कारण ही नहीं हो इसका आनंद तो बड़ा उंचा है जिसका कोई कारण ही नहीं है और भक्त मगनों के नाच रहा है गारा है भगवान की सेवा में लगा हुआ है आनंद मगन है फूलों के बाग लगा रहा है फूल तोड़ के ला रहा है चड़ा रहा है जो भी कुछ कर रहा है किसी कारण से नहीं एक मात्र भगवान को प्रसंद करने के लिए इस बक्ति से भगवान की उपलत्थी है निस्काम बक्ति एहत की बक्ति मम जनमनी जनमनी भगवत बक्ति एहत की तो ही आप्रारार्द फलम पापम कुतम बीजम फलोन मुखम क्रमे नयव प्रलियते विश्णु भक्ती रतात्मनाद भगवान विश्णु की जब हम विश्णु भगवान कहते हैं तो विश्णु में और कृष्णु में भेद तो नहीं जानना चाहिए आपको मैं कई बार बोल चुका हूँ इस बात को की तीन प्रकार के विश्णु है जो भगवान स्री कृष्ण के अवतार पुर्शा अवतारों माते हैं महा विश्णु जिनके रौम कूपों से जिनकी सासों से कारणों दक्षाई कारण समुद्र में कारणों आदक समुद्र में कौजल वाटर में जिनकी ब्रीधिंग से जिनकी सास लेने से बबल्स उठते हैं जल के अंदर वो बबल्स ही ये अनंत ब्रह्मांड हैं और अनंत ब्रह्मांडों में बबल्स की तरही ब्रह्मा बसे हुए हैं बबल्स की तरह जैसे एटलांटिक महा सागर में बबल्स उठ रहे हों अनंत असंक ऐसे ब्रह्मांड हैं उनकी सरष्टी में भौतिक रचना में और उन ब्रह्मांडों में इतनी ब्रह्मा हैं और इतन दक्षाई विष्णु है गर्वो दक्षाई विष्णु है महा विष्णु है यशैक यशैक निश्वासिता कालम अभाव लंभ्या जीवंति रोमा विला जा जग्दानंद ना था विष्णु है यशैक निशैक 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 न कला विशेशो गुविंदमादी पुरुषं तमा आम वसामी यचक्षुर एस सविता सकल ग्रहनं राजा समस्त सुर्म मूर्तीर अशेश तीजहो यश्य आज्या, ब्रह्म्ती, सम्भित, काल चक्रो गुविंदमादी पुरुषं तमा आहाम भजामी जिनकी आज्या से ये काल चक्र गूमता है काल चक्र क्या है? समय चक्र समय का पईया गूमे रेबया लाख तरह इंसान चले कभी लिए सामान चले तो कभी लिए बाराद चले कभी लिए सामान चले तो कभी बिना सामान चले काल का पईया तो ये काल का पईया को गुमाने वाले भगवान है ये तमाम यूनिवर्स को गुमाने वाले बखवायन स्री कृष्ण है उनकी आज्या से ये संभरित नौकर की तरह जैसे एक नौकर अपनी बॉस के सामनी उसकी आज्या से नाचता है ठीक वैसे ये समस्त काल चक्र बखवायन स्री कृष्ण की भगुटि के इशारे से नाचता है तो यह पुर्शा आउतार तीनों प्रकार के ब्रह्मा विश्णु महेश और तीन प्रकार के विश्णु और ब्रह्मा विश्णु महेश भी ये सब पुर्शा अवतार और बगवान के अंश अवतार हैं ब्रह्मा विश्नु महेज विश्नु पुर्शा अवतारों में आते हैं विश्यस करके लीला अवतार हैं जैस चौईस अवतारों का वरणन भागवत में सुदे गुस्तौामी जी कर रहे हैं पुर्शा आउतार, लीला आउतार, मनु अंतर आउतार है ब्रह्मा जी के एक दिन में चौदे मनु बदलते हैं ब्रह्मा जी का एक दिन चार अरब और बीस करोड वश के आयू का होता है एक दिन ब्रह्मा जी का भागवत में इसका उलेक प्रवपा जी महराज करते हैं कि ब्रह्मा जी की आयू तीन सो ग्यारा ट्रिलियन और चार सो बिलियन वर्ष है तो भगवान की सही सही कृपा प्राप्त करने के लिए उनकी भक्ती करनी चाहिए बिना उनकी कृपा के बिना उनकी भक्ती के भगवान को नहीं जाना जा सकता भगवान ने ये दोहराया आये बार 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 भक्त्या मामा भी जानाती यावनिश चाश्मी तत्व तहा तत्व माम तत्व तो ग्यात्वा विश्टे तदनंत्रम बिना भगवान की भक्ती के बिना उनका भक्त बने बिना उनकी सेवा किये भगवान सरी कृष्ण को कोई नहीं जान सका नहीं जान सकेगा ये बगवान के शब्द है भक्तिया माम अभी जाना थी कोई भक्ती भक्ती से ही मुझे तत्व से जान सकता है कि मैं कौन हूँ जो मुझे तत्व से जान लेता है वो तो मेरे धाम का वासी बन जाता है He enters into my abode supreme abode as a person he is not going to merge in ब्रह्म जोती never never जो जाई के भावता सोता ही के पास वेदेशू वेदेशू यग्येशू तपेशू चयो वेदेशू यग्येशू तपेशू चयो दानेशू यत्पुर्ण फलंप्रदिष्टा अत्यती तत सर्वं इदम विधित्वा योगी परम इस्थानम उपैति चाध्यम तो ये भक्त के सामनी भक्त इस बात को जान जाता है कि वेदों के अध्यन अध्यापन से और यग्यो के करनी से और तप दान इत्यादी के करनी से जो पुर्ण फल मिलता है वो भक्त को वो सारा पुर्ण फल भक्ती में स्वते ही मिल जाता है सारा फल अत्यती तत सर्वम इदंभिदित्वा योगी इस्थान योगी परम इस्थानम उपैति चाध्यम ये भक्त योगी की बात हो रही है भगवान स्री कृष्ण भक्त के लिए बोल रहे हैं कि वो पुर्ण फल तो मिली याता है लिए उससे स्रेश्ट फल जो परमपद की प्राति यानि मेरे धाम की प्राति उस मेरी प्राति उस भक्त को हो जाती है योगी परमिस्थानम उपैति चाहिए परमिस्थान तो भगवान का परमधाम है तद्धामं परमममा ना तदभास यते सूरियो ना शशांको ना पावकां यद गत्वा ना निवर्तंते तद् दाम है जहाँ पर सूरिय चंद्र अगनी इत्याधी के आवशक्ता नहीं है इतरनिटी में भगवान का दाम इतरनल है वहाँ पर इनकी आवशक्ता नहीं है पर दाम में क्या जो रत्य कोई सूरिय उदे होगा तभी उजाला होगा या सूरिय अस्त होगा तभी अंदेरा होगा वहां तो भगवान की अचिन्त लीलाएं चलती है अचिन्त उजाले अचिन्त अंदे भगवान के जो है छवियां बदलती है उस धाम की अचिन्त जो हम मन बुद्धी से परे जिनका चिन्तन नहीं कर सकते ना तद भास्यति सूर्यों ना शचान कैसे कहें भगवान आपको जिस वस्तु को आपने कभी जाना नहीं उसको किस तरह जना है इतना भी समझ लो मोटे मोटे अक्षरों में कि भगवान के दाम में सूर्य चंद्र और अगनी की आशकता नहीं है तो अभी बहुत बड़ी बात है अभी सभी बात वगवान बतला दे है जो उनके धाम की महिमा है या वेकुल्ट धामों की महिमा है कैसे बतला सकते हैं कैसे अंधे को इस सुन्दर्ता का वरणम जो स्रश्टी में विक्री हुई है कैसे करें कर भी दें तो अंधा समझेगा क्या अंधा क्या समझेगी हरा रंग क्या होता है लाल रंग क्या होता है लिए इतना तो जानता है कि सूर्य तेज होता है तो धूपाती है अगनी जलाती है चंद्रमाशी तलता देता है तो मोटे मोटे अक्षरों में भगवान ने बतला दिया ना तद भास्यती सूर्यों ना शशांकों ना पाउंका यद गत्वा ना निवर्तंते जो मेरे धाम को प्राप्त कर लेता है वो पुनर्जन के वापिस बहुत एक संसार में वापिस नहीं आता जनम्रण जराव्यादी से सदा सदा मुक्त हो जाता है इतना ही नहीं यद गत्वान अनिवर्तंते तद्धाम पर्मंबवान वो मेरा धाम है जहां से वापिस नहीं हाता लोटके वो भगवान का धाम है तो कोई कहेगी ब्रह्म जोती भगवान है ब्रह्म जोती से भी स्रेष्ट है वो तो ब्रह्म जोती में वैकूंट जगत है वैकूंट धाम है अनन्त और उनमें पर्म धाम भगवान का पाथ उस मारायन का है परमिश्वर का है, गोविंद का है कृष्ण कनिया का है तो उनको तत्तु से जानने के लिए तो उनकी भक्ती करनी पड़ेगी और कोई तो मार्ग नहीं है किसी को जानना है बहुत नजदीक से तो उसका प्रेमी तो बनना पड़ेगा वरना कैसे भेद खुलेगा कैसे आप जान पाओगे तत्तु से जो मुझे तत्तु से जान लेता है वो तो सदेव के लिए मेरे धाम का वासी बन जाता है तो अर्थन गल्टने निकालें बहुत से फिलोसफर और साइंटिस्स और बड़े बड़े डिग्री होल्डर्स और एक मात्र निराकार में ही आसकत रहने वाले भागुद गीता का अर्थ का अनर्थ नहीं निकालें यह मेरी प्रार्थ नहीं भगवान ने अनेको जगा इस बात को कहा है और यह जगा जगा इसपश्ट हुआ है कि भगवान साकार स्वरूप से परम आउस्ता में है भगवान ने कहा कि ब्रह्म नोही प्रतिष्टाम अमरित श्या व्याय श्यच शाष्वत श्यच धर्मश सुखश्य एकांतिक श्यच वो ब्रह्म जोती का आधार भी मैं हूँ भ भगवान के परम रूप से दूर हैं सदेव के लिए दूर हैं आपको ही लौस है वेदेशु यगेशु तपहसु चैव दानेशु यत्पुर्ण फलं प्रदिष्टं अत्यती तत सर्वम इदम विदित्वा योगी परम इस्थानम उपहती चाध्यम परम इस्थान भगवा हैं उससे उपर कोई इस्थान नहीं है इसलिए परमिस्थान बोला है इस प्रकार से आठवा इद्ध्याय भागुत गीता का संपूर्ण वाहे जैगोपाल आएए गोविंदो जैए जैए गोपाल जैए जैए गोविंदो जैए जैए गोपाल जैए जैए राधारमनुहरी गोविंदो जैए जैए गोविंदो जैए जैए बोलो गोविंदु जय जय गोपाल जय राधारमनु हरी गोविंदु जय जय गोविंदु जय जय गोपाल जय जय हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. हारे रामा हारे रामा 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 हारे हारे बोली स्री कृष्ण चंद्र भगवाने की जय गोविंद गोपाले की जय आई प्रिये सज्जिनो श्रीमत भागवत गीता का नव मिध्या है भौत स्रेष्ट और भगवान का प्रेम अपनी हिर्दय में उदे करने वाला है इसे बहुत ही sincerity से समझना और सुनना चाहिए पढ़ना चाहिए सृधाई सबसे स्रेष्ट है सृधा बिना भगवान के शाश्तर में भगवान के शब्दों में भगवान के बक्तों में आदमी को रुची नहीं पैदा होती और कोई उसका लाह नहीं प्राप्त होता है सुर्दाई परमलावं सुर्दा से परमलाव की उपलब दिये सुर्दा से स्वयम भगवान की उपलब दिये सुर्दाफेत आए प्रणाम कीजिए भगवान को Om Namo Bhagavate Vāsudevāya Om Namo Bhagavate Vāsudevāya Om Namo Bhagavate Vāsudevāya Narayanam Namaskrityam Nanam Naram Cheva Narotavam Devīṁ Saraswatīṁ Vyāsaṁ Tato Jaya Mudīrayet Naṣṭe Prāyesu Abhadrēṣu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavate Uttam Išloké Bhagdīr Bhavati Nashtaki Govind Dayawan Hai Daya Ke Saagr Hai Karunawan Hai Karuna Ke Saagr Hai उनकी करuna बरस रही है श्रीमत भागवत के माध्यम से तमाम तरलोकी में तमाम जीवों के लिए जो इस कृपा के पात्र हैं जो लालाईत हैं इसको पानी के भगवान की कृपा को वो भागवत सस्थंग में आते हैं गीता भागवत के सस्थंग में रुची लेते हैं, सुनते हैं, समझते हैं और भगवान के कहे अनुसार अपना जीवन व्यतीत करते हैं और परमसिद्धी को प्राप्त होते हैं, भगवान को प्राप्त होते हैं उनको जीवन का परमलाब मिलता है नवम अध्या के पहला इस लोग को कह रहे हैं भगान स्री कृष्ण की सुमधुरवानी जिनके भी कानों में जाती है वो प्राणी धन्न हो जाता है तो इस लाब को लेने से नहीं चुकिए नवम अध्याय श्रीमत भागुत गीता का सर्व स्रेष्ट अध्याय जिसमें भगवान ने भहुत इस पश्ट रूप से ऐसी बाते कही हैं कि आप लोगों की हिर्दे में भगवान का भक्ती भगवान का प्रेम जागरित हो उठेगा श्री भगवान वाचो श्री भगवान बोले इदं तूते ग्वेर्थमं प्रवक्षाम्य अनसुयवे ज्ञानं विज्ञान सहितं यज्ज्ञात्वा मोक्ष से ऐश्भात इदं तूते ग्वेर्थमं प्रवक्षाम्य अनसुयवे हे अर्जुन तो मेरा आती प्रिये भक्त है प्रिये सखा है मेरी प्रिये आत्मा है इसलिए मैं तुझे अब ग्वेतम ग्वेतमम यानि रैशपूर्ण वस्तो के विशे में वर्णन करूँ है अभी अभी तक आपने आठ अध्यायों में जो भी भगवान से सुना वो उत्तम अति उत्तम ज्ञान सुना अभी ग्वेतम रैश्ट में सीक्रेसिस अब भगवान इस अध्याय में कुछ रैश्ट में बारताला अर्जुन से करेंगे उस रहश्य को आप भी जानने की कौशिश कीजिए बवान कहते हैं कि ऐसे रहश्य में ग्यान को जानकर के है अर्जुन जिसे में तुझे जिस ग्यान को विज्ञान के सहीत कौँगा ग्यान ग्यान होता है विज्ञान विज्ञान होता है ग्यान होता है आपने जान लिया कि अगनी में हाट डालने से हाट जल जाता है आपको ग्यान हो गया आपको अभी जिंद्गी बर अगनी में हाथ नहीं डालेंगे लेकिन अभी विज्ञान क्या है ये अनभाव है Realization ये अभी नहीं किया नहीं जाना जब इसको भी कभी जान जाओगे तब कहेंगे कि भाईया हम जान गए अगनी में हाथ जलता भी है ये ज्ञान है हमने पढ़ा है किताबों में सुना है लोगों से और हमारा एक दिन गलती से हाथ चला गया वास्तों में जल गया हम जान भी गया अनभाव भी हो गया तो बगवान कहते हैं इस रहष्ण में ज्ञान को मैं तुझे ग्यान को रहष्ण में ज्ञान को अनभाव सहीत कहूंगा जो मेरा अनभाव भी है ये नहीं भाई ग्यान ही ग्यान दे रहा हूं थोपराओं अर्जुन ना अनभाव जो कर चुका हूं उस अनभाव के अनुसार ये मैं कहूंगा यह मेरा अनुभाव है यह मेरा रियलाईशन है ग्यान को रियलाईशन के साथ अनुभाव के साथ मैं कहूंगा यज ग्यात्वा मोक्ष से एशुभाद जिसे जान करके जिसे जान करके अशुब अशुब से मुक्ति हो जाएगी अशुक कोई नहीं चाहता समय का अवाव है अगली ससंग में इसका वर्णन करूँआ जे गोपाल अट्लांटिक फार्म कैश अन कैरी 114-15 अट्लांटिक अबन्यू रेश्मेंड हिल न्यू यॉक ग्रैंड ओपनिंग अट्लांटिक फार्म कैश अन कैरी पीरवार एक दिसंबर बतेरे किसे भी जानकारी ली लीखे नमबराते काल करो Atlantic Farm Cash & Carry Rishman Hill. बहर दोगाओा, अपना, अपना.